bollywood की मशहूर choreographer सरोज खान का दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। वे पिछले कई दिनों से बीमार चल रही थी। उनके निधन पर फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े तमाम लोगों ने दुख जताया है। एक रिपोर्ट देखिए। bollywood की मशहूर choreographer सरोज खान ने शुक्रवार को अंतिम सांस ली। सरोज खान अब इस दुनिया में तो नहीं है, लेकिन उनकी शोहरत, उनके डांस मूव्स लोगों के दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे। इस बीच उनके साथ कभी ना कभी काम कर चुके फिल्मी कलाकारों ने उन्हें श्रद्धांजलि दी है। महानायक अमिताभ बच्चन ने ट्वीट करते हुए लिखा, प्रार्थनाएं, हाथ जुड़े हैं, मन अशांत। अनुपम खेर ने ट्वीट करते हुए लिखा, डांस की मलिका सरोज खान जी अलविदा। आपने कलाकारों को ही नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान को बहुत खूबसूरती से सिखाया कि इंसान शरीर से नहीं दिल और आत्मा से नाचता है। आपके जाने से नृत्य की एक लहर डगमगा जाएगी। मैं पर्सनली न सिर्फ आपको बल्कि आपकी मीठी डांट को भी बहुत मिस करूंगा। सरोज खान ने माधुरी दीक्षित के साथ bollywood को कई हिट गाने दिए। माधुरी दीक्षित ने सरोज खान के साथ अपने कुछ फोटोज शेयर करते हुए लिखा, अपनी दोस्त और गुरु सरोज खान के निधन से मैं टूट गई हूँ। डांस में अपनी पूरी क्षमता तक पहुँचाने में मेरी मदद करने के लिए मैं हमेशा उनकी आभारी रहूंगी। दुनिया ने एक अद्भुत प्रतिभाशाली व्यक्ति को खो दिया है। मैं आपको याद करूंगी। उनके परिवार के प्रति मेरी सच्ची संवेदनाएं हैं। Hashtag R I P Saroj ji. Akshay Kumar ने ट्वीट करते हुए लिखा, सुबह एक दुखद समाचार मिला कि दिग्गज choreographer सरोज खान हमारे बीच नहीं रहीं। उन्होंने डांस को इतना आसान बना दिया था कि मानो हर कोई डांस कर सकता है। इंडस्ट्री के लिए ये बड़ा नुकसान है। उनकी आत्मा को शांति मिले। कॉमेडियन सुनील ग्रोवर ने सरोज खान के निधन पर लिखा, मुझे बहुत दुख है कि सरोज खान अब हमारे बीच नहीं रहीं। उनके जाने से एक युग का अंत हो चुका है। उनकी आत्मा को शांति मिले। choreographer रेमो डिसूजा ने ट्वीट किया कि सरोज जी आपको हमेशा याद करूंगा। डांस की दुनिया को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। आपको बता दें कि इकहत्तर साल की सरोज खान ने तीन साल की उम्र में चाइल्ड आर्टिस्ट के रूप में काम शुरू कर दिया था। पचास के दशक में उन्होंने बैकग्राउंड डांसर के रूप में नई पारी की शुरुआत की। इसके बाद वे असिस्टेंट डायरेक्टर बनी और उन्नीस सौ चौहत्तर में आई फिल्म गीता मेरा नाम से उन्हें बतौर choreographer पहला ब्रेक मिला। अपने करियर में उन्होंने करीब दो हज़ार से ज़्यादा गानों को कोरियोग्राफ किया, जिसके चलते उन्हें मदर ऑफ डांस भी कहा जाता है। उन्होंने आखिरी बार दो हज़ार उन्नीस की फिल्म कलंक के गाने तबाह हो गए में माधुरी दीक्षित को कोरियोग्राफ किया था। ENTERTAINMENT LIVE ki report.